हेलो, मैं Sarika Mishra exam conquers channel में आप सभी का स्वागत करती हूं। दोस्तों चलिए पढ़ते हैं UP POLICE GS के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी परीक्षा में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना रखते हैं। देखिए प्रश्न संख्या एक में क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करने हेतु अधिकृत है? निम्नलिखित में से कौन संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करने हेतु अधिकृत है? ऑप्शन ए भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी भारत का उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी भारत का प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। क्या होगा इसका सही उत्तर? लोकसभा अध्यक्ष होगा। चलिए प्रश्न संख्या दो देखते हैं। दो में क्या पूछ रहा है, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है। ऑप्शन ए राज्य के नीति निदेशक तत्वों में, ऑप्शन बी चौथी अनुसूची में, ऑप्शन सी मौलिक अधिकारों में, ऑप्शन डी प्रस्ताव में। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। देखिए नीति निदेशक तत्व भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में है और यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। प्रश्न संख्या तीन देखिए, तीन में क्या होगा, उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। देखिए यह पूछ रहा है प्रश्न, उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। Option A Kashi, option B Prayag, option C Ayodhya, option D Sarnath. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रयाग में। कहाँ किया था? प्रयाग में किया था। प्रश्न संख्या चार देखिए, चार में क्या पूछ रहा है, पुराणों के अनुसार चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान था। Option A Kashi, option B Ayodhya, option C Pratishthanpur, option D Shravasti. सही उत्तर होगा ऑप्शन सी प्रतिष्ठानपुर। देखिए चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान त्रेता युग में प्रयाग था और प्रलय के बाद द्वापर युग में चंद्रवंशी संवरण ने प्रतिष्ठानपुर में राजधानी की स्थापना की। इसका वर्तमान नाम क्या है? झूसी है, जो इलाहाबाद में है। प्रश्न संख्या पांच देखिए, पांच में क्या पूछ रहा है, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। ऑप्शन ए पूर्व मीमांसा, ऑप्शन बी सांख्य दर्शन, ऑप्शन सी न्याय दर्शन, ऑप्शन डी उत्तर मीमांसा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा सांख्य दर्शन। क्या होगा इसका सही उत्तर? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सांख्य दर्शन।
प्रश्न संख्या छह देखिए, चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? देखिए, चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यिन तू। यिन तू नाम से करते हैं। देखिए, प्राचीन काल में चीनी लेखकों ने भारत का उल्लेख यिन तू तथा थियान तू के नाम से किया था। प्रश्न संख्या सात देखिए, निम्नलिखित तमिल ग्रंथों में से किसे लघुवेद की संज्ञा दी गई है? Option A Nandi Kalambakam, option B Kalingattuparni, option C Periya Puranam, option D Kural. तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी कुरल होगा। देखिए, कुरल जो है तमिल साहित्य का बाइबल या लघुवेद कहा जाता है, इसे मुप्पाल भी कहते हैं। इसकी रचना कवि तिरुवल्लुवर ने की थी और तिरुवल्लुवर को ब्रह्मा जी का अवतार माना जाता है। प्रश्न संख्या आठ देखिए, आठ में पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? Option A J L Nehru Shantivan, option B L B Shastri Vijay Ghat, option C Indira Gandhi Shakti Sthal, option D Rajiv Gandhi Karmabhoomi. तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। डी का सुमेल सही नहीं है। देखिए, राजीव गांधी का समाधि स्थल कर्मभूमि नहीं वीर भूमि है, और जवाहरलाल नेहरू की समाधि स्थल शांतिवन है, लाल बहादुर शास्त्री का विजय घाट है और इंदिरा गांधी का समाधि स्थल शक्ति स्थल है। राजीव गांधी का कर्म भूमि नहीं वीर भूमि है। प्रश्न संख्या नौ देखिए, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? ऑप्शन ए गृह मंत्री, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राष्ट्रपति, ऑप्शन डी उपराष्ट्रपति। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चैनल Exam Conquers को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। चलिए प्रश्न संख्या दस देखते हैं। दस में क्या पूछ रहा है? राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका शक्तियां निहित होती हैं। तो किसमें निहित होती हैं समस्त कार्यपालिका शक्तियां? ऑप्शन ए राष्ट्रपति में, ऑप्शन बी कैबिनेट में, ऑप्शन सी व्यवस्थापिका में, ऑप्शन डी उच्च सदन में। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रपति में निहित होती हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिए, ग्यारह में पूछ रहा है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है। ऑप्शन ए भारतीय संविधान से, ऑप्शन बी भारत के राष्ट्रपति से, ऑप्शन सी भारत के प्रधानमंत्री से, ऑप्शन डी भारत की संसद से। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, भारतीय संविधान से प्राप्त होता है। देखिए, संघीय शासन प्रणाली के अनुसार केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी, प्रशासनिक और आर्थिक शक्तियों का विभाजन भारतीय संविधान में किया गया है।
प्रश्न संख्या बारह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित है? ऑप्शन ए हरित पत्र, ऑप्शन बी श्वेत पत्र, ऑप्शन सी पीत पुस्तिका, ऑप्शन डी नीली पुस्तिका। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा श्वेत पत्र, इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह देखिए, निम्नलिखित में से किस एक सदन का अध्यक्ष एक गैर सदस्य होता है? देखिए निम्नलिखित में से किस एक सदन का अध्यक्ष एक गैर सदस्य होता है? Option A Lok Sabha, option B राज्य विधानसभा, ऑप्शन सी राज्यसभा, ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी राज्यसभा। देखिए राज्यसभा का पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होता है और वह राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, परंतु उसका निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा होता है। संविधान के अनुच्छेद नवासी एक एवं अनुच्छेद चौसठ के अनुसार वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। प्रश्न संख्या चौदह देखिए, चौदह में पूछ रहा है अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? Option A Vedavyas, option B Panini, option C Shukdev, option D Valmiki. तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पाणिनि। अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? पाणिनि के द्वारा लिखी गई है। ठीक, अब देखिए प्रश्न संख्या पंद्रह देखते हैं। पंद्रह में पूछ रहा है मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद तथा एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद रूप में है, वह भिक्षु थे। प्रश्न संख्या पंद्रह में क्या पूछ रहा है? मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद तथा एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद रूप में है, वह भिक्षु कौन थे? Option A Nagarjuna, option B Nagbhatta, option C Nagasen, option D Kumarila Bhatta. तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा नागसेन। प्रश्न संख्या सोलह देखिए, कल्हण कृत राज तरंगिणी में कुल कितने तरंग हैं? तो राज तरंगिणी किसके द्वारा कृत है? कल्हण के द्वारा। ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी दस, ऑप्शन डी ग्यारह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा आठ। देखिए कल्हण के समय कश्मीर का शासक जयसिंह 1128 से ग्यारह सौ उनचास ईस्वी तक था। उसी के शासनकाल के दौरान कल्हण ने अपनी महान कृति राज तरंगिणी को पूरा किया। राज तरंगिणी में कुल आठ तरंग तथा अठहत्तर सौ छब्बीस अठहत्तर सौ छब्बीस श्लोक हैं। प्रश्न संख्या सत्रह देखिए, कलपुंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है। ऑप्शन ए अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में, ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी मेघालय में, ऑप्शन डी सिक्किम में। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में कलपुंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है। प्रश्न संख्या अट्ठारह देखिए, तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? Option A Sutlej, option B Jhelum, option C Ravi, option D Beas. सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी झेलम। कहाँ है? Option B Jhelum.
देखिए, तुलबुल नौवहन परियोजना जम्मू एवं कश्मीर में झेलम नदी पर निर्मित की गई है। प्रश्न संख्या 19, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए सुनहरी उद्यान से, ऑप्शन बी श्वेत दूध से, ऑप्शन सी नीली कुक्कुट पालन से, ऑप्शन डी हरित कृषि से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नीली कुक्कुट पालन से। देखिए, नीली का संबंध कुक्कुट पालन से नहीं है या मत्स्य उत्पादन से है। सुनहरी क्रांति का संबंध उद्यान से है, श्वेत का दूध से है, हरित क्रांति का संबंध कृषि से है, पर नीली क्रांति का संबंध कुक्कुट पालन नहीं मत्स्य पालन से है। प्रश्न संख्या 20 देखिए, 20 में पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन एक रबी की फसल है? ऑप्शन ए कपास, ऑप्शन बी मक्का, ऑप्शन सी अरहर, ऑप्शन डी सरसों। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सरसों। सरसों एक रबी की फसल है। देखिए, रबी की फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और अप्रैल से जून तक काटी जाती है। रबी की फसल में गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों इत्यादि आते हैं। प्रश्न संख्या 21 देखिए, 21 में पूछ रहा है पूसा सिंधु गंगा एक प्रजाति है। ऑप्शन गेहूं की, ऑप्शन बी धान की, ऑप्शन सी मसूर की, ऑप्शन डी चना की। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गेहूं की है। पूसा सिंधु गंगा गेहूं की प्रजाति है। अब गेहूं की कुछ और महत्वपूर्ण प्रजातियां देख लेते हैं। देखिए, पूसा बसंत है, पूसा बहार है, पूसा गौतमी, पूसा अमूल्य, पूसा वत्सला, पूसा अनमोल एवं पूसा किरण, ये सब गेहूं की प्रजातियां हैं। प्रश्न संख्या 22 देखिए, करनाल बंट एक बीमारी है। ऑप्शन ए धान की, ऑप्शन बी मटर की, ऑप्शन सी राई की, ऑप्शन डी गेहूं की। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी गेहूं की। देखिए, करनाल बंट गेहूं की एक कवक जनित बीमारी है। यह रोग टिलेटिया इंडिका नामक कवक से होता है। प्रश्न संख्या 23 देखिए, 23 में पूछ रहा है कपास के रेशे प्राप्त होते हैं। ऑप्शन ए पर्ण से, ऑप्शन बी बीज से, ऑप्शन सी तने से, ऑप्शन डी मूल से। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बीज से। कपास के रेशे बीज से प्राप्त होते हैं। ठीक, अब चलिए प्रश्न संख्या 24 देखते हैं। मटर की पत्त विहीन जाति है। मटर की पत्ता विहीन जाति है, इसमें पत्त लिखा है, ये पत्त नहीं है, पत्ता विहीन जाति होगा। तो मटर की पत्ता विहीन जाति कौन सी है? Option A Arkel, option B Azad Matar one, option C Aparna, option D L एक सौ सोलह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अपर्णा। मटर की पत्ता विहीन जाति कौन सी है? अपर्णा है।
प्रश्न संख्या 25 देखिए, निम्नलिखित में से किस फसल की रोपाई की जाती है? ऑप्शन ए सरसों, ऑप्शन बी धान, ऑप्शन सी गेहूं, ऑप्शन डी मक्का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी धान की। किस फसल की रोपाई की जाती है? धान की। दोस्तों अगर आप लोगों को इन प्रश्नों की पीडीएफ लेनी है तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध है। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। साथ में चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। धन्यवाद।